उत्रपदेश के मुदफपन नगर में एक स्कूल की वीडियो ने पुरी देश को जगजोर के रग दिया वीडियो में एक महला टीचर दूसरे बच्चों से एक मुस्लिम बच्ची को थपड़ लगवा रहे यही नहीं तीचर ने धर्म के आधार पर टिपड़ी भी की वारर वीडियो में दिख रही महला टीचर का नाम तृपता त्यागी है और असल में वो उस स्कूल की प्रिंसिपल है वही जब इसका वीडियो शोशल मीडिया पर वारल होने लगा तो हलकम बच गए इसको लेकर सियासस्त में भी हल्चल मच गए वही पुलिस ने मामले की जाँच परताल की बाद आरोपी टीचर की खिलाब केस तरज करें वही बच्चे की गलती इतनी थी कि वो पहाड़ा याद करके नहीं है वही जब शोशल मीडिया पर लोगों ने इस वीडियो को देखा तो वो हैरान थे कि धर्म की नफरत ऐसी गहरी घर कर गई है कि स्कूल और छोटे-छोटे बच्चे भी शिकार हो रहे है वही कई लोगों ने चिंता जाहिर की कि पीडिद बच्चे के कोमल मन पर इस अपमान की छाप ताउम्र रह जाएगी वही वीडियो में दिख रही मेला टीचर का कहना है कि वीडियो को एडिट करके वायल किया जा रहा है नेहा पबली की स्कूल के नाम से मेरा स्कूल है यह पर्स्ट क्लास से फिफ्ट क्लास तक है वीडियो जो वायल की गई है यह काट पीट के की गई है ना तो मेरा ऐसा मकसद था और क्योंकि हमारे ना तो हिंदू मुसलिम भाई-भाई के उस रहते हैं रिष्टे से और यह जो हमारी स्कूल में तो जादा तर मौमडन बच्चे ही हैं हिंदू बच्चे को में तो उस दिद जो हुआ था यह हुआ कि वो बच्चा याद नहीं करके लाया ना ना प्रस्क्लास की था तो उसके पर पेरेंटस का दबाव मेरे उपफर कि इसे थोड़ा से टाइटली बढ़ा दो तो मेने सोचा में ने 05 मैं उसे, दो चार बच्चों से उसको, कहा कि दो चार बच्चे से लगा दो, तो यह काम करने लगेगा, और बस उनका जो है एक चाचा बैठा था भी, उसका चाचा जो बैठा था वो मुझे से बात भी कर रहा था, और वीडियो बना रहा था, तो उसमें मैंने एक लाइन कही थी कि जितनी भी मॉम्डन माई हैं वो अपने बच्चों को मामाओं के यहां मत लेके जाओ क्योंकि एक्जाम आने वाले हैं और बच्चा जो है एक्जाम नहीं दे पाता हमारे स्कूल का लोस होता है बढ़ाई पाता बस मैंने यह लाइन बोली थी तो उन्होंने काट पीठके उस लाइन में एक मॉम्डन वर्ड तो रखा और उन्होंने सारा काट लिए और मेरा ये इंटेंसन नहीं था, मैं तो सब बच्चों को अपने बच्चों की तरही ट्रीट करती हूँ और हैं भी सारे अपने बच्चे, टीचर के लिए तो सब अपने बच्चे उटते हैं, हम तो ये चाहते हैं कि बच्चा अच्छी शिक्षा प्राप्ट करके हमारे नहीं ऐसा तो हो इन सकता और नहीं मैंने ऐसा किया और ना कभी ऐसा सोचा वे लिए क्योंकि ये भी अपनी बच्चे है हमारी स्कूल में पचास साथ बच्चे है हम पांस साल से स्कूल चला रहे हैं बस साथ इसी बोली जाएगी है तो कुछ पताई नहीं चला क्या किया इनों मैं तो बिलकुल अनभीग्या थी मुझे कुछ पता नहीं था क्योंकि मेरे तो इंटरंशन था ही नहीं इसलिए मैंने तो कोई चानवीन भी नी की मुझे तो बाद में पता लगा कि इस तरह से हुई है में से इस चीज के लिए मैं इस चीज के लिए तो मैं हाथ जोड़ के मांपी मांगती हूँ गल्ती तो हुई है वह इस मामले को लेकर सियासत में उबाल आ गया है उत्तर प्रदेश की पूर मुक्यमंत्री अखले शादों ने महिला टीचर को ततकार बर्खास करने की मांगी अखले शादों ने ट्वीट कर लिखा कि मुजफर नगर के एक वारल वीडियो में एक तीचर एक अल्प संख्यत बच्चे को दूसरे बच्चों से पिटवा रही है इसमें वो दोहरे अपरात की दोशी है क्योंकि वो पिटवा भी रही है और दूसरे बच्चों को दिंसक भी बना रही है बाच्चों सरकार ये वीडियो जी ट्वेंटी की मीटिंग में दिखा कर साबित करें कि उसका नफ्रती एजंडा किस प्रकार से सही है वही कॉंग्जेस की पूर्वध्यक श्राहुल गानी ने भी पीट कट्टे हुए लेखा मासूम बच्ची के मन में भाग लगा रखी है बच्चे भारत का भाविश्य है उनको नफ्रत नहीं हम सबको मिलकर महबबस सिखानी है वहीं पीली बीच से भाजपा सांसर वर्म गानी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि ज्यान के मंदिन में एक बच्चे के प्रति घ्रणा भाव ने पूरी देश का सिर्ण शर्म से जुका दिया है शिक्चक वो माली है जो प्रात्मिक संस्कारों में ज्यान रूपी खाट डालकर व्यक्तित ही नहीं राष्ट भी करता है इसलिए दूशित राजनीति से परे एक शिक्चक से उमीद कई अधिक है देश के भविश्य का सवाल है वहीं राष् से उन्हें कहा कि इस दुखत वारदात को भूल जाए क्योंकि हमारा समाज ऐसा नहीं है परहल इस मामने को लेकर टीचर के उपर कड़ी कारवाई की जानी चाहिए आपके इस मामने को लेकर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताए कर दो